अगर मेरे सर पे माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी का आशीर्वाद रहा, मैं राजद महागठबंधन को अपने कमिश्नरी में शून्य पे लाकर खड़ा कर दूंगा। और अभी तो खैर लोकसभा का चुनाव है, हमारे कमिश्नरी में चार लोकसभा सीट है और चारों सीट पे महागठबंधन को हराने का हम लोग काम करेंगे। चारों सीट एनडीए जीतने जा रही है। ये मुझे विश्वास दिया गया कि लोकसभा का चुनाव मुझे लड़ना है। लालू जी भी बार बार मुझसे ये बोलते रहे, तेजस्वी जी के तरफ से भी ये मेरे को विश्वास दिया गया था कि महाराजगंज से तुम लड़ोगे, लेकिन अंतिम समय में वो लोग धोखा देने का काम किए हैं। तो हमने अपने पिता से सीखा है कि जीवन में अगर कोई विरोधी हो, आना चाहे तो उसको शामिल करो, अपना समर्थक है तो उसके लिए जान भी निछावर करो, लेकिन जीवन में अगर कोई गद्दारी करे, कोई धोखा दे, तो उसे कभी माफ नहीं करना चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Maharajganj सीट पर बड़ा खेल हो गया है। Maharajganj Loksabha Seat है और यहां पर चुनाव होगा 25 मई को छठे फेज में। उससे पहले बड़ा खेल हो गया है। जी हां, लालू प्रसाद यादव के एक समय बेहद करीबी रहे बाहुबली प्रभुनाथ सिंह के बेटे ने लालू की पार्टी आरजेडी को झटका दे दिया है। हालांकि झटका उन्होंने कुछ दिन पहले ही दे दिया था, लेकिन आज खेल का अंत हो गया। उन्होंने जेडीयू नीतीश कुमार की पार्टी ज्वाइन कर ली है। आज जेडीयू कार्यालय में विधिवत वो शामिल हो गए जेडीयू में। इस मौके पर बिहार सरकार में मंत्री विजय चौधरी, जेडीयू के राज्यसभा सांसद संजय झा और तमाम नेता वहां पर मौजूद रहे और प्रभुनाथ सिंह के बेटे रणधीर सिंह ने आज जेडीयू की सदस्यता ले ली अपने हजारों समर्थकों के साथ। आप देखना शुरू कर चुके हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। महाराजगंज संसदीय क्षेत्र से आरजेडी का टिकट नहीं मिलने से नाराज चल रहे पूर्व सांसद एवं आरजेडी के वरिष्ठ नेता प्रभुनाथ सिंह के पुत्र एवं पूर्व विधायक रणधीर सिंह ने आखिरकार लालू यादव की आरजेडी का दामन छोड़कर अपने समर्थकों के साथ जेडीयू में शामिल हो गए। गठबंधन में महाराजगंज सीट कांग्रेस के खाते में चली गई। कांग्रेस ने यहां से प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह के पुत्र आकाश प्रसाद सिंह को प्रत्याशी बनाया। रणधीर ने पहले निर्दलीय लोकसभा चुनाव लड़ने का निर्णय लिया था, लेकिन उन्होंने एकाएक अपना निर्णय बदलते हुए जेडीयू का दामन थामने का निर्णय लिया है। आरजेडी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देने के बाद उन्होंने कहा कि बिहार में जब आरजेडी तीन सीट पर था, तब से हमारे पिता प्रभुनाथ सिंह तीन से तेईस सीटों पर पहुंचाए थे, लेकिन अब हम 2025 के विधानसभा चुनाव में इसका बदला लेंगे और प्रमंडल में महागठबंधन को जीरो पर लाकर रख देंगे। मालूम हो कि रणधीर सिंह आरजेडी के टिकट पर छपरा से विधायक रह चुके हैं। साथ ही पिछली पिछले लोकसभा चुनाव में यानी 2019 में वो आरजेडी के टिकट पर लोकसभा चुनाव भी लड़े थे, जिसमें उन्हें Janardan Singh Sigriwal, बीजेपी के Janardan Singh Sigriwal जो कि मौजूदा सांसद हैं, उन्होंने हरा दिया था। महाराजगंज लोकसभा क्षेत्र में फेज सिक्स में 25 मई को वोटिंग होगी और 4 जून को नतीजे आएंगे। लोकसभा चुनाव में कुल सात चरणों में वोटिंग होनी है। Janardan Singh Sigriwal Maharajganj से 2019 लोकसभा चुनाव में चुने गए थे। वे बीजेपी के उम्मीदवार थे। यहां से बीजेपी कैंडिडेट Janardan Singh Sigriwal को पांच लाख छियालीस हजार तीन सौ बावन वोट मिले थे, जबकि दूसरे स्थान पर रहे थे राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार रणधीर कुमार सिंह। यही रणधीर सिंह जिन्होंने आज जेडीयू ज्वाइन कर ली है। रणधीर सिंह को तीन लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अस्सी वोट मिले थे। इस बार भी रणधीर सिंह आरजेडी के टिकट पर चुनाव लड़ना चाहते थे महाराजगंज से, लेकिन महाराजगंज की सीट जो है वो कांग्रेस के खाते में चली गई और कांग्रेस ने वहां पर अपने प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे को टिकट दे दिया, उतार दिया मैदान में। इससे नाराज रणधीर सिंह ने आरजेडी तो छोड़ ही दी, साथ ही आज नीतीश की पार्टी जेडीयू ज्वाइन कर ली। बिहार का महाराजगंज सिवान जिले का एक नगर है। महाराजगंज लोकसभा क्षेत्र दो जिलों के विधानसभा सीटों से मिलकर बनी हुई है। सिवान जिले की दो और सारण जिले की चार विधानसभा सीटें इस क्षेत्र में आती हैं। महाराजगंज में राजपूत वोटरों की संख्या बहुत है, सबसे अधिक है, इसीलिए इसे बिहार का चित्तौड़गढ़ भी कहा जाता है। Maharajganj Loksabha Seat से अभी बीजेपी के Janardan Singh Sigriwal सांसद हैं। Maharajganj Loksabha Seat से ज्यादातर राजपूत और भूमिहार बिरादरी के ही सांसद चुने जाते हैं। इस सीट से ही साल उन्नीस सौ नवासी में देश के पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर चुनाव लड़े और संसद पहुंचे थे। साल 2019 के लोकसभा चुनाव परिणाम की बात करें तो बीजेपी के उम्मीदवार Janardan Singh Sigriwal को पांच लाख छियालीस हजार तीन सौ बावन वोट मिले थे। बीजेपी उम्मीदवार सिग्रीवाल ने आरजेडी के रणधीर सिंह को दो लाख तीस हजार सात सौ बहत्तर वोटों से हराया था। आरजेडी के नेता रणधीर सिंह को इस चुनाव में तीन लाख पंद्रह हजार पांच सौ अस्सी वोट मिले थे। बाईस हजार से ज्यादा मतदाताओं ने 2014 के चुनाव में इस सीट पर नोटा का बटन दबाया था। 2014 के लोकसभा चुनाव में इस सीट से बीजेपी ने Janardan Singh Sigriwal को चुनावी मैदान में उतारा था। उन्होंने ये सीट बीजेपी के खाते में डाल दी थी। सिग्रीवाल को तब तीन लाख बीस हजार सात सौ तिरपन वोट मिले थे। सिग्रीवाल ने आरजेडी के उम्मीदवार प्रभुनाथ सिंह को दो लाख बयासी हजार तीन सौ अड़तीस वोट मिले थे। जेडीयू से इस सीट से मनोरंजन सिंह ने चुनाव लड़ा था। उन्हें इस सीट से एक लाख उनचास हजार चार सौ तिरासी वोट मिले थे। महाराजगंज लोकसभा क्षेत्र में छह विधानसभा सीटें आती हैं। गोरिया खोटी विधानसभा सीट बीजेपी के खाते में है। महाराजगंज विधानसभा सीट से कांग्रेस के विधायक हैं। एकमा विधानसभा सीट से आरजेडी के विधायक हैं। मांझी विधानसभा सीट से सीपीएम का विधायक है। बनियापुर विधानसभा सीट से आरजेडी के विधायक हैं। तरैया विधानसभा सीट से जनक सिंह विधायक हैं।
तो अब रणधीर सिंह आखिरकार जेडीयू में शामिल हो गए हैं, तो इससे अब आकाश सिंह की मुश्किलें बढ़ गई हैं। आकाश सिंह कांग्रेस अध्यक्ष, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह के बेटे हैं और महाराजगंज से चुनाव लड़ रहे हैं। तो बाहुबली प्रभुनाथ सिंह के बेटे रणधीर सिंह, जिनका आपने देखा ही था कि 2019 के लोकसभा चुनाव में तीन लाख से ज़्यादा वोट आए थे, तो अच्छी पकड़ है उनकी भी। तो उनके अब जेडीयू में आने से सिग्रीवाल का रास्ता साफ हो गया है और आकाश सिंह की मुश्किलें बढ़ती हुई दिख रही हैं। अब देखिए क्या होता है, प्रभुनाथ सिंह के बेटे रणधीर सिंह के जेडीयू में जाने से किसका फायदा होगा, किसका नुकसान होगा, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। 25 मई को वोटिंग है और 4 जून को नतीजे आपके सामने होंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।